क्या आप जानते हैं गुलगेट ने हमें सब को उल्लू गनाया मातर 14 साल का बच्चा लाखो का करोवार किया सोच कर दंग रह जाओगे हिपो पोटेनस एक रात में कितना घास खा सकता है 20-23 में रोबोट महिला देंगे खाना रेश्टाउन में आखिर क्या होता है एक ट्राफिक पुलिस निवोर्क सीटी में ट्राफिक रोक देता है ए वीडियो बहुत ही मज़दार होने वाली है दोस्तों इन तक हमारे साल वीडियो में बने रहिएगा नमबर 10 मानो शरीर का 96% हिस्सा ओक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन और नाइड्रोजन इन चार तत्ते उसे बना है नमबर 9 यूटूब पर सबसे लंवी वीडियो जोनाथन हार्चिक के द्वारा अपलोड किया गया है जो 571 घंटे मिनट और 41 सकेंड का है नमबर 8 बजबन में हम जिस खेल को आई स्पाइस बोलते थे, दरासल उस खेल का नाम आई स्पाई होता है नमबर 7 साल 1925 में एक ट्राफिक पुलिस में निवार्क सिटी में ट्राफिक रोग दिया क्यूंकि एक बिली अपने बच्चों को लेकर अराम से रोग कोस कर सके कैफे होगा जो बिना इनसानों की मदद के पूरी तरह से चलाया जाएगा गराकों की सेवा के लिए एक कैफे 24 घंटे खुला रहेगा दुनिया का पहला क्रेडिट कार्ट तब बनाया गया जब एक आदमी को खाने का बिल देना था और वो पर्स घर भुल गया था फूर हीपोपोटेमस एक रात में करीब 35 किलो तक घास खा सकता है गोरतपूर में नवी के छातर अमर परजा पती ने लोकडाउन में लेट बल बनाना सिखा अपने पिता से दो लाख रुपेह लेकर छोटे पैमानों पर बेपार सुरू किया आज हर दिन हजारों लेड लाइट बना कर लाखों पमाता है केसर इतना महंगा क्यूं होता है दरासल केसर की खेती के लिए बहुत कम मसीनरी का इस्तिमाल किया जाता है सिफरों के फूल से धगे निकालने के लिए मसीन की जगा हाथों कवपयोग करना पड़ता है एक फूल में सिफरों के तीन नाजुक धागे होते हैं ऐसे करीब 75,000 फुलों से लगभग 400 ग्राम किसर निकालता है यही कारण है कि किसर इतना महना होता है नमबर एक कोलगेट ने हम सब को उल्लू बनाया 90's में हम अपने दात कोईले से माझा करते थे तब एक नई कंपनी कोलगेट की इंट्री होती है तब 90's में कोलगेट हम से कहती है आप कोईले से दात साफ कर रहे हो उसे आपके दात खराब होते है और कहती थी कि हम हमारे बनाये हुए वाइट कोलगेट यूज करे उसे दात साफ और स्ट्रॉं होते है आज कोलगेट खूद चारकॉल से बनाया हुआ डूट पेस्ट पेस्टी है दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करें इसे हमें बेना मिलती है वीडियो बनाने में तब तक के लिए सेफ रहें सतरक रहें जैं हिंद वंदे मातरों